सब लाइव सेशन में और मैं हूं आपके साथ दिव्यांशु जायसवाल, मेरे साथ मौजूद हैं अविनाश। और टीम india ने एक बम्पर जीत, एक बड़ी जीत हासिल की है। जी हां, टीम india ने ऑसी की तैसी कर दी है, क्योंकि नागपुर में जो टेस्ट खेला जा रहा था वहां पर टीम india ने 132 रन और एक australia को रौंद दिया। हराया नहीं है, रौंदा है। कंगारुओं को बुरी तरह से नेस्ता नाबूद कर दिया है, वो भी टेस्ट मैच के सिर्फ तीसरे दिन में, वो भी दूसरे सेशन में खत्म होने के बाद। एक ही सेशन में टीम india ने australia को चारों खाने चित कर दिया, मजा चखा दिया। और जो वो पिचेस के बारे में जो बातें हो रही थी, बवाल हो रहा था डेमोन्स के बारे में, डॉक्टर पिच के बारे में, सब कुछ धरा का धरा रह गया। और अब तक जो भी ख्याली पुलाव जो पका रही थी ना australia, जो उसके जो मीडिया पका रही थी, उस सब पर विराम लगा दिया। अविनाश, क्या कहेंगे इस जीत के बारे में? और मतलब सरप्राइज है या पता था पहले कि भाई इसी सेशन में काम खत्म हो जाएगा?
नहीं नहीं, बात बिल्कुल सच ही कह रहे हैं कि आज जिस तरीके से प्रदर्शन किया है भारतीय टीम ने, इसका अंदाजा तो सभी को था, लेकिन इतनी बुरी तरह से हम लोग हराएंगे नहीं लगा। टीम जो बातें हो रही थी, ये अब तक की सबसे ज्यादा बेस्ट टीम लग रही है बीते 10-12 सालों में, और हम लोग बहुत आसानी से इनको जो है नहीं हरा पाएंगे क्योंकि टफ कंपटीशन देंगे और रैंकिंग में भी नंबर 1 ये टीम है। तो ऐसे में लग रहा था कि ये टीम हरा सकती है, हम लोगों को बच के रहना पड़ेगा। साथ ही हमारी जो बल्लेबाजी यूनिट रही है वो काफी ज्यादा खराब रही है बीते कुछ मैचों से, कुछ सीरीज से। जब साउथ अफ्रीका में भी हारे हम, उसके बाद इंग्लैंड में गए वहां भी हार गए, फिर बांग्लादेश ने भी हमें टफ कंपटीशन दिया था। तो ऐसे में चीजें गड़बड़ लग रही थी, लेकिन हुआ वही जिसका हर किसी को उम्मीद ही थी। कुछ ज्यादा अनोखा नहीं हुआ है, हर किसी को पता था कि हम हराएंगे, लेकिन 91 रन पे इनको आउट करेंगे और इतना डर डर के ये लोग खेलेंगे, इसका अंदाजा नहीं था। मैं तो सोच रहा था कि पिछली जो पिछली बार जो इंग्लैंड की टीम आई हुई थी ना, बहुत ही वो डोमिनिक सिबली वगैरह जो थे वो, वो उनसे ज्यादा बेहतर खेलेंगे। मेरे ख्याल से उनसे कहीं ज्यादा ही खराब खेले हैं इस बार। तो ये ऑस्ट्रेलियाई टीम सीरीज की शुरुआत में मोमेंटम मिलना बहुत बड़ी बात होती है और भारतीय टीम को मोमेंटम मिली है। इनफैक्ट हम लोग 3-1 2-1 कर रहे थे, मैं बोल रहा हूँ 4-0 सब लोग जो है ऑस्ट्रेलियाई टीम को हराएंगे। और इसके अलावा मैच में, मैच के बाद क्या कुछ बोला एक बार पैट कमिंस ने, एक बार वो भी आप बता दें, फिर उसके बाद जो है ना स्कोर कार्ड पे जाएंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आ...
अभी इस समय rohit sharma जो है उनसे सवाल किए जा रहे हैं कि भैया मैच में क्या क्या हुआ नहीं हुआ, तो जवाब दे रहे हैं। I think player of the match award जो है रविंद्र जडेजा को ही मिलना चाहिए और मिलेगा भी। रन्स भी बनाया है, विकेट्स भी उन्होंने झटके हैं, लेकिन दूसरी पारी में जो अश्विन अन्ना ने कमाल किया है भाई, मतलब टीम india को अगर जीत चाहिए तो अश्विन और जडेजा ही एक ऐसे खिलाड़ी है जो आपको जीत दिला सकते हैं। बहरहाल एक बार बात कर लेते हैं ओवरऑल आज के इस Nagpur Test Match में क्या कुछ हुआ है।
ऑस्ट्रेलियाई टीम ने पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। टॉस का एडवांटेज मिला, लेकिन एडवांटेज का फायदा नहीं भी उठा पाए। वार्नर एक रन बनाकर गए, उस्मान ख्वाजा एक रन बनाए, मानस लबुशेन ने उनचास रन की पारी खेली, स्टीवन स्मिथ ने सैंतीस रन बनाए, मैट रेनशॉ ने जीरो रन बनाए, पीटर हैंड्सकॉम ने इकतीस, एलेक्स कैरी ने छत्तीस रन की पारी खेली, पैट कमिंस ने छह रन बनाए, टॉड मर्फी ने जीरो, लियोन ने जीरो, बॉलैंड ने एक रन बनाए। इसके बाद जब बल्लेबाजी करने की बारी आई तो इंडियन टीम ने 400 रन टोटल बनाए। rohit sharma ने 120 रन, केएल राहुल ने 20 रन, अश्विन ने 23 रन, पुजारा ने 7 रन, virat kohli ने 12 रन, सूर्य कुमार यादव ने 8 रन, रविंद्र जडेजा ने 70 रन की पारी खेली, श्रीकर भरत ने 8 रन, जबकि अक्षर पटेल ने चौरासी रन की पारी खेली आज उन्होंने। मोहम्मद शमी ने सैंतीस रन की पारी खेली इसी पिच पर जहां पे सभी को बड़ा डीमंस नजर आ रहे थे। मोहम्मद सिराज ने एक रन बनाया, 19 गेंदों का सामना किया। इसके बाद जब ऑस्ट्रेलियाई टीम की बल्लेबाजी आई तो पूरी की पूरी टीम जो है इक्यानवे रन पर ही धराशायी होगी। लबुशेन ने 17 रन बनाए, ख्वाजा ने 5, वार्नर ने 10 रन बनाए, स्टीवन स्मिथ ने 25 रन बनाए, नाबाद लौटे, मैट रनशा ने 2 रन बनाए, पीटर हैंड्सकम ने 6 रन, एलेक्स कैरी ने 10 रन, पैट कमिंस ने 1 रन, टॉड मर्फी ने 2 रन, लियोन ने 8 रन और बॉलैंड ने 0 रन बनाए। अश्विन ने दूसरी पारी में फाइव पर लिया है, 5 विकेट हॉल, जबकि मोहम्मद शमी ने 13 रन देकर 2 विकेट हासिल किए। इसके अलावा रविंद्र जडेजा को 2 विकेट मिले और अक्षर पटेल को 1 विकेट मिला। मुझे हंसी आ गई क्योंकि इस समय जो है स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है कि संजय मांजरेकर है वो पूछ रहे हैं रविंद्र जडेजा से, ओल्ड राइवलरी तो पता ही है। खैर, रविंद्र जडेजा से क्या सवाल किया गया और उन्होंने क्या जवाब दिया इसके बारे में हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे, लेकिन पैट कमिंस ने क्या कहा है ये बताया।
बिल्कुल, पैट कमिंस ने कहा कि।